हेलो एवरीवन, मैं बिलाल एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं और आशा करता हूं आप सभी अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो स्टूडेंट, आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ के राजनीतिक विज्ञान के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी NDA और UPA के बारे में। तो दोस्तों, फोकस के साथ वीडियो को देखें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपको इस टॉपिक को दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी और आप कभी भी नहीं भूलेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। जी हाँ, बात करते हैं NDA के बारे में। NDA क्या है? NDA, जी हाँ, NDA यानी नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। स्थापना कब होती है? उन्नीस सौ अंठानवे में। यह भारत में एक राजनीतिक गठबंधन है और इसका नेतृत्व कौन करता है? भारतीय जनता पार्टी। तो NDA kya hai, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? तो दोस्तों, उन्नीस सौ सड़सठ से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर का दौर एक पार्टी के प्रभुत्व से बहुदलीय राजनीति तक के सफ़र का गवाह बना और कई राज्यों में अब तो द्विदलीय व्यवस्था आ चुकी थी। और इस परिवर्तन ने 1989 के चुनावों से पार्टी व्यवस्था में नए युग का सूत्रपात किया, क्योंकि अब अकेले दम पर किसी पार्टी को बहुमत प्राप्त नहीं होता था। या यूँ कह सकते हैं कि अब इस उन्नीस सौ नवासी के चुनाव के बाद से कोई ऐसा अकेला राजनीतिक दल नहीं था जिसे बहुमत प्राप्त हो और वो सरकार बना सके। इसलिए सरकार बनाने के लिए बहुत से पार्टियों द्वारा या कहें छोटे छोटे पार्टियों द्वारा अनेक गठबंधनों की शुरुआत की गई और उन्हीं गठबंधन में से एक गठबंधन है जिसका नाम है NDA. स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे में। और इसकी जो सबसे बड़ी घटक दल या सबसे बड़ा पार्टी वो कौन सी है? बीजेपी। बीजेपी की अगर बात करें तो bjp ki sthapna kab की गई है? तो बीजेपी की स्थापना होती है छः अप्रैल को, छः अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी को बीजेपी की स्थापना की जाती है। ठीक है, इसके अगर NDA की बात करें तो NDA के गठन के समय इसके सदस्यों की संख्या कुल तेरह थी, क्योंकि प्रत्येक चुनाव में इन सदस्यों की संख्या घटती बढ़ती रहती है। वर्तमान में NDA की बात करें तो इसमें कुल सत्ताईस गठन यानी गठबंधन या घटक दल मौजूद हैं। उन्नीस सौ अंठानवे में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन गैर कांग्रेसी सरकार गठन के निर्माण में पहला कदम था। और उन्नीस सौ अंठानवे में बात कर सकते हैं कि हम पहला NDA सरकार बनती है, यानी फर्स्ट NDA की स्थापना कब बंद होती है? वो उन्नीस सौ अंठानवे में। और उसके पहले NDA के पहले प्रधानमंत्री को बनते हैं श्री अटल बिहारी वाजपेयी, परंतु सरकार तेरह दिनों में गिर जाती है। उसके बाद बात करें तो उन्नीस सौ निन्यानवे में नाइनटीन नाइन्टी नाइन में NDA 2 की सरकार अटल बिहारी वाजपेयी के ही नेतृत्व में बनती है, जो पूरे पाँच साल तक चलती है। सोलहवीं लोकसभा यानी सोलहवीं लोकसभा 2014 में NDA को कुल तीन सौ सैंतीस सीटें मिलती हैं और NDA में जो सबसे बड़ा घटक दल होता है बीजेपी, उसके सहयोग से NDA सरकार द्वारा एक नया सरकार बनाई जाती है, जिसके प्रधानमंत्री होते हैं भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, यानी NDA थ्री। NDA थ्री के प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी। इसी प्रकार सत्रहवीं लोकसभा का चुनाव दो हज़ार उन्नीस में होता है, इसके भी प्रधानमंत्री कौन होते हैं? NDA की सरकार बनती है और इसके भी प्रधानमंत्री कौन होते हैं?
नरेंद्र मोदी, यानी NDA 3 और NDA 4 के जो प्रधानमंत्री हैं, NDA 3 और 4 के प्रधानमंत्री हैं भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और NDA 1 और 2 के जो थे वो थे अटल बिहारी वाजपेयी। सत्रहवीं लोकसभा में NDA कुल कितनी सीटें मिली? तीन सौ तिरपन सीटें। यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। ठीक इसी प्रकार के चौदहवीं लोकसभा में NDA को कुल कितनी सीटें मिली थी? तीन सौ सैंतीस सीटें। और सत्रहवीं लोकसभा में बीजेपी जो NDA का सबसे बड़ा घटक दल है उसको कुल कितनी सीटें मिली? तीन सौ तीन सीटें। तो डियर स्टूडेंट, आपको पता होना चाहिए कि NDA या अन्य गठबंधन दलों से इसलिए की गई थी ताकि सरकार बनाई जा सके, क्योंकि अब एक ऐसा समय आ चुका था कि किसी भी दल को उन्नीस सौ नवासी बाद बहुमत प्राप्त नहीं होता था और सरकार बनाने की लालसा और सरकार बनाने के लिए ही छोटे छोटे दलों द्वारा गठबंधन की शुरुआत की गई। अब इसे इसलिए हम कहते हैं कि 1989 से ही गठबंधन की शुरुआत भी मानी जाती है। चलिए अब बात करते हैं UPA, यानी UPA संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन या यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस की स्थापना कब होती है? 2014 में। और भारत में ये भी एक राजनीतिक गठबंधन है। इसका नेतृत्व कौन करता है? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। यहाँ UPA के जो सबसे बड़ा घटक दल है वो है कांग्रेस। UPA की स्थापना कब की जाती है? 2014 के लोकसभा चुनाव में। और UPA 1 के जो प्रधानमंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। इसी प्रकार से UPA 2 यानी 2009 में UPA 2 के भी प्रधानमंत्री कौन थे? डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो एंड और इसमें अगर हम बात करें कांग्रेस की, तो congress ki sthapna kab की गई थी? congress ki sthapana 1885 में की गई। और इसके स्थापना किसने की? अंग्रेज अधिकारी ए के ह्यूम ने congress ki sthapana की थी। ठीक है, तो कांग्रेस भारतीय राजनीति का सबसे प्राचीन दल है। और तो दोस्तों ये रहा हमारे UPA और NDA से संबंधित सभी प्रश्न। और जो UPA से प्रश्न पूछा जाता है बार बार, NDA से प्रश्न पूछा जाता है, तो NDA क्या पूछा जा सकता है? NDA 1, 2, 3 और 4, यानी NDA 1 के प्रधानमंत्री कौन थे, 2 के कौन है, 3 के कौन है, 4 के कौन है। और इसी प्रकार से NDA 3 को लोकसभा चुनाव में कुल कितनी सीटें मिली, NDA 4 को लोकसभा चुनाव में कुल कितनी सीटें मिली, यहाँ से प्रश्न बनता ही बनता है। UPA से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो दोस्तों इस कर, इस वीडियो करने के बाद आपको इस NDA और UPA से संबंधित सभी प्रश्न आप हल कर सकते हैं, एक भी प्रश्न आपको छूटेगा नहीं। तो आई होप दोस्तों मैं आपके सभी डाउट को क्लियर कर पाया हूँ। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। और हाँ, कमेंट में ज़रूर बताइए कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए। तब तक के लिए जय हिंद।